हेलो दोस्तो आज हम वेस्ट बंगाल के कोच बिहार डिस्टिक के एक खुप सूरत रेलो एस्टेशन न्यू कोच बिहार जक्षन के बारे में जानेंगे न्यू कोच बिहार जक्षन से भारत के किसी भी कोने में जाने के लिए आसानी से ट्रेने मिल जाती हैं यह जक्सन कोच बिहार के लोगों के लिए बहुत ही खास है क्यूंकि न्यू कोच बिहार जक्सन कोच बिहार के लोगों के लिए और उसके आसपास के लोगों के लिए हमेशा अच्छी सर्विस परदान करती है न्यू कोच बिहार जक्षन को 1966 में बनाये गया था इस जक्षन का एस्टेशन कोड है NCB न्यू कोच बिहार जक्षन को नौर्थ इस्ट फोरेंटेर रिल वेजोन अपरेट करती है जिसका डिवीजन अलिपुर्दुआर है न्यू कोच बिहार जक्षन पर टोटल साथ प्लेटफोर्म हैं और आठ ट्रैक्स हैं यानि आठ पत्रियां हैं जिनको 2021 में इलेक्टिफाइट कर दिया गया है न्यू कोच बिहार जक्षन पर कैट्रिंग यानि खानपान, वाइल चार्जिंग सौकेट, वाइफाइ, वेटिंग रूम, टिकट काउंटर, इंक्वाइरी काउंटर, वाटर, टोईलेट, ट्रांसपोर्ट और ओर्टोरिक्सा पार्किंग की फैसलिटी है न्यू कोच बिहार जक्षन से अलगल रेल्वे लाइन जाती हैं, बरावनी गुहाटी लाइन, अलिपूर द्वार बामन हार्ट ब्रांच लाइन, इतनी रेल्वे लाइन होने की वज़े से यह रेल्वे स्टीशन बहुत इव्यास्थ है न्यू कोच बिहार जक्षन को समुंदर तल से 48 मेटर क्यों चाई पर बनाये गया है, इस जक्षन से डेली एक लाग से जादा यात्री यात्रा करते हैं न्यू कोच बिहार जक्षन पर टोटल 112 ट्रेनों का स्टॉपिज है, यानि 112 ट्रेने यहां आती हैं, रुकती हैं और फिर रवाना हो जाती हैं न्यू कोंच बिहार जक्षन से एक ट्रेने स्टार्ट होकर अलगलग सेरों के लिए रवाना होती हैं और एक ही ट्रेने यहां आकर समाप्त हो जाती हैं न्यू कोच बिहार जक्षन से नियरेस्ट इल्वेस्टिशन कोच बिहार है जो की मात्र 4 किलो मिटर की दूरी पर है अगर आप लोग कोच बिहार के रहने वाले हैं इस वीडियो को लाइक करें हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बैल आइकन का बटन ज धन्यवाद